नमस्कार आप देख रहे हैं बिहार जर्खंट का नमबर वन यूटीब चैनल आप सीटीज और मैं हूँ आपके साथ साहे बली छे मई आनी की कल बिहार की पांच लोगसबा सीटों पर वोटिंग होनी है जिसमें की मुझफरपूर, मदुबनी, सीता मडी, सारण और लेकिन इस बीच बड़ी खबर ये है कि एक और लोगसबा छेत्र में मदान होना है, जी हाँ, वो मदान पुनर मदान होगा, हुआ कुछ ऐसा था कि लकी सराय में, जो कि मुझेर लोगसबा छेत्र में आता है, वहाँ पर कुछ वोटिंग होई थी, जिस पर कैप्चरिंग क मामला आया था और बूत कैप्चिरिंग इस मामले को लेते हुए इलेक्शन कमिशन ने संग्यान लिया जिसके बाद चुनाव रद कर दिया गया और अपुनरमदान अब कल ही होने हैं तो कल बिहार के छे लोग लोग सभा छेतरों में चुना होने हैं पांच लोग सभा सीट और एक मुंगेर लोग सभा सीट के लखी सराई इलाके में वोटिंग होनी है दो बूतों पर मदान होना है आप आपको बता दें कि इस पांच लोग सभा सीट जिसमें की 6 मही को कल वोटिंग होगी उसमें कौन-कौन से दिगज सामिल हैं तो बात कर लें मुजफरपूर की सबसे पहले मुजफरपूर की बात कर रहे हैं वहाँ पर अजय निसाद जो की कैप्टन जेनरे निसाद के बेटे हैं और मौजूदा सांसद हैं मुजफरपूर लोकसभा सीट से उनका मुकाबला जो है VIP के टिकेट पर चुनाव लड़ रहा है डॉक्टर राज भूशन चौधरी निसाद से निसाद बनाम निसाद का ये मुकाबला है एक तरफ ना हो तो दूसरी तरफ कमल के बीच मुकाबला होगा मुकेसनी वी आईपी के मुखिया है और फिर यू कहें कि दो बड़े चेहरे एक तरफ जहां पर लालू पर साद यादो का चेहरा वहाँ पर जिस पर चुनाव लड़ा जा रहा है और दूसरी तरफ राम विलास पासवान क्योंकि हाजिपूर्स छेत्र के राम विलास पासवान बड़े दिगजों में से एक है वहाँ से वो रिकॉर्ड भी कायम कर चुके है इस बार वहाँ पर उनके भाई पशुपति कुमार पारस मैदान में है जो की लजेपी टिकेट पर चुनाव लड़ रहे है बिहार सरकार में वो मंत्री भी है लजेपी के सीनियर लीडर भी है आपको बता दे उनका मुकाबला शिवचंद राम जी हाँ बिहार सरकार में पूरु मंत्री भी रह चुके हैं शिवचंद राम जो है राज़त के सीनियर लीडरों में से एक है शिवचंदर नाम बनाम पशुपति कुमार पारस राज़त बनाम लज़ेपी जी हां यहां मुकाबला काफिद लिल्चस्प होगा इसके बाद हम बात कर लेते हैं सारन लोग सभा सीट की सारन लोग सभा सीट पर राजीव प्रताप रूडी जी है भाजपा के बड़े नेता ह हैं पुर्व मंत्री भी हैं आपको बता दें कि इस लोग सभा छेत्र में वो मौजूदा सांसद हैं उनका मुकाबला चंदरिका प्रसाद राय जो की राज़त के सीनियर नेताओं में से एक हैं तेजपरताप यादो के ससुर भी हैं वो और उनका मुकाबला राजीव परता सच चुनती है क्या पशुपतिकुमार पारस को मौका मिलता है एक बार या फिराजीव परताप रोडी को दोबारा सांसद चुना जाता है अब बात करते हैं मदुबनी लोग सभा सीट के मदुबनी लोग सभा सीट पर इस बार तीन दिगज मैदान में हैं जी हां कॉंग्र हुए वो मैदान में हैं निर्दली शकील एहमद मैदान में हैं तो दूसरी तरफ NDA के कैंड़ेट अशोक कुमारियादो मैदान में हैं देखना होगा कि शकील एहमद के चुनाव लड़ने से बदरी पूरवे कितना नुकसान पहुंचता है हाला कि VIP के मुके सन अफ मल्ला म मुके सने भी कह चुके हैं कि वो भाजपा को मदद करने के लिए वहाद चुनाव लड़ने लेकिन शकील एहमद के दावा है कि भाजपा को हरा नहीं पाएंगे बदरी पूरवे जो VIP केंड़ेट है इसलिए उन्हें मजबूरन चुनाव मैदान मुतरना पड़ रहा है बड लेकिन जदियों में शामिल होने के बाद उन्हें टिकट सीता मड़ी से दिया गया उनके अगेंस में महागडबंदन के कैंड़ेट हैं राजप के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं अरजुन रहा है पहले वो शरद यादों के पार्टी में थे लेकिन आरजेडी में आय गया सीता मड़ी लोकसवा सीट से देखना होगा कि क्या होता है छे मई को जो वोटिंग होती है किस तरह का रुजान जनता का होता है किस तरह जनता अपने मतों का इस्तमाल करती है महागडबंदन हो या फिर एंडियो किसके पक्ष में वोटिंग होती है देखने वाली बात अभी सब्सक्राइब करें फैजु पेज को लाइक कर और विश्थार से खबरों को पढ़ने के लिए लाइब सिटीज डॉट इन पर जाएं धन्यवाद